पूरवा फालगुनी नक्षत्र के नक्षत्र साम शे बचकर पच्चिस मिनाट तक चलते रहेंगे तद पस्चाथ उत्तरा फालगुनी नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे पूरवा फालगुनी नक्षत्र के नक्षत्र सामी शुकर देव हैं आज के जन में जातक सुंदर लोगप्री, साहसी, इमानदार, संगीत प्रेमी, बहुमूल्य वस्त्रों और आधुश्णों के प्रेमी लाटगी तरह सहयर इत्यादी में रुची रखने वाले और अपने इ सिंगरासी में ही चलते रहेंगे, मगर नक्षत्र सुक्र का होगा, जिससे रचनात्मक क्रियाशीलता बनी रहेगी, आत्मिश्वा साध्योष प्रतिग्य मानसिक्ता लाव दिलाने वाली होगी, बिभागी अधिकारियों का सहयोग और उचित मार्ग दर्शन बना रहेगा, भावनात्मक रिष्टों की बुनियाद मजबूत होगी, हर्स और पसंदता के साथ सुख क्यान भूती होगी, और पारिवारिक दायत की पूर्ती होगी, आज का राहुकाल दोपर डेड़ बज़े से तीन बज़े तक लगा रहेगा, इस दोरान किसी नय काम की शुरुवात तथवा कोई नया अनुबंध नहीं करना चाहिए, आज माघ संकस्टी गडेश चतुर्थी की पवित्रति थी है, इस दिन साम को गडेश जीक को दूरवा, तील और गुड से बने हुई सामगरी अर्पित करना चाहिए, आज के चंदरोदय का समय रातरी 9 बचकर 12 मिनट पर मानिता है कि इस दिन भगवान गडेश की आरादना, पूजा इत्यादी करने से सभी संकट और अरिष्ट दूर होते हैं, सुख संपत्ति और आरोगिता की वाप्ति होती है मेश रासी वाले जात्कों को कारे छेतर की अनकूलता मन मताबिक बनी रहेगी, नवी निरिष्टों का निर्मार होगा, लाव के नए एवसर सामने आएंगे, साजेदारी सफल रहेगी, बच्चों की जिम्मेदारियां पूरी होगी और आर्थिक लाव वसाह योग मिलता र मगर अध्यान अध्यापन में सहीओग मिलता रहेगा, विद्यातियों के लिए आज का दिन सामान रहेगा, खान पान में सावधानी बत्तें, पुरानी दिकतें फेर से शुरू हो सकती हैं, साथ ही वयवाहिक मामनों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा ब्रिश राशी बाले जात्कों को कारेचे से मानसिक और संतुष्टी मन मुताबिक काम का नौ होना स्वास संबंदी जटिलताओं के साथी साथ डिढ़िक्षा सकती और उत्साह में कमी मगर मित्रों से सहयोग वा आर्थिक लाग संभावित है हाला कि योजनाओं को लागू करने में प्रतियोगी भावना बिक्सित होगी और कुछ रुके हुए काम भी संपन्द हो सकते हैं नीजी निवेश के लिए समय अनकूल है ग्रिहोप योगी बस्तों में बृद्धी होगी वैवाहिक मामलों के लिए आजका दिन अनकूल रहेगा अध्यान अध्यापन में सहयोग और सफलता मिलेगी मगर स्वास संबन्द ही आवसक साउधानी बनाए रखे मिथुन राशी वाले जत्तों को अपनी दिढ़िच्छा सकती और आदमिश्वास का पूरा सहयोग मिलता रहेगा कार्योजनाओं को सुचारू ढंक से पूरा करने में विभागी अधिकारियों और सहयोगियों की प्रेणा मिलती रहेगी नई कार्योजनाओं के प्रस्ताव और साजेदारी सफल रहेगी आठिक लाग साम्मान रहेगा नीजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा कुछ न कुछ सीखते रहने की प्रवरिक्ति बनी रहेगी विद्यार्थियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी शाशन सत्ता वाधिकारियों का सहयोग बना रहेगा किसी महत्पून काम के पूरा होने से सामाजी प्रतिष्ठा में ब्रिद्धी होगी और नीजी संबंद प्रगाड होगे करकराशी के जात्मों के लिए आज का दिन धन संबंदी मामलों पर केंदित रहेगा वाणरी का परिस्करण होगा और आठिक लाव के वैकल्पिक मार्गों की मानसिक्ता बनी रहेगी आप अपने कारेच छेत्र में सफल रहेंगे और साचेदारी सफल रहेगी भागेवस नई वजनाव के प्रस्ताओं भी आ सकते हैं निजी निवेश के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा पारिवारिक दाईत्यू में मानसिक दबाव महसूस होगा विद्यातियों के लिए आज का दिन भेहनत वाला होगा भावनात्मक रिष्टों में उतार चड़ाओ संभावी थाये मधूर संबंधों का ख्याल रहेखें और स्वास संबंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए साथ ही वाहन सावधानी से चलाएं सिंग राशी वाले जातकों के लिए आज का दिन आपके दिछा सकती और आत्मिश्वास को बढाने वाला होगा रचनात्मक क्रिया सिल्ता बनी रहेगी महिला वर्ग से लाभा और आर्थिक स्थिति आपके मेहनत और क्रिया सिल्ता के उपर निर्भर करेगी अपने अतिरिक्त उर्जा का इस्तेमाल रचनात्मक कारियों में करते जाएं लाभ मिलेगा मगर विवादित मामले संभावित हैं हाला कि मित्रों का सहीयोग बना रहेगा विद्यातियों के लिए आज का दिन अच्छा होगा सिक्षप्त योगता में सफलता मिलेगी बुजूर्गों का आशिर्वाद और पारिवारी प्रेणा बनी रहेगी मगर स्वाद संबंधि आवसक सावधानी बनाए रखे कन्या राशी के जात्मों के लिए नावस्टेख धन खर्च, अबबय और नकारात्मक विचारों के उतार चड़ाओ का संकेत मिलता है मगर ब्यावसाइक उन्नतिक अज़ा और आठिक लाव को बहाने वालाओं का मित्रों और सही योगियों से सकारात्मक पेरणान मिलती रहेगी सरकारी कामकाज पूरे होंगे और संबंधित मामलों में यात्रा संभावी थै साजेदारी रावदायक रहेगी विरोधियों से सावधानी अपेकचित है आठिक और ब्यावसाइक मामलों में विवाद भी संभव है अध्यान अध्यापन के लिए आज का दिन सामाने रहेगा प्रयास जारी रखे खान पान में और पेट संबंधि समस्याओं से सावधानी अपेकचित है तुला राश्य के जात्कों को आर्थिक लाव की स्थिती बनी रहेगी और आय संबंधि नए विकल्व तयार होंगे चंद्रमा का सुक्र के नक्षत में होना सहयोगी प्रिश्वोमी तैयार करेगा मगर अपनी कारी ओजनाव में सावधानी अपेकचित है नए कारी ओजनाव के प्रस्ताव सामने आएंगे जिसमें सरकारी विवाद और उचित दिशा निर्वेस में रुकावट संभावित है किसी विशय को लेकर प्रतिष्ठा का प्रश्म न बनने दें हलाकि आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा सिच्छा प्रत्योगता के छेतर में सफलता संभावित है साथ ही वाद विवाद और नकारात्मक बिचारों वाले दक्तियों से दूरी बना कर रखे बिच्छिक रार्षि वाले जात्कों की कारेच्छेतर के प्रति सक्रियता बढ़ी रहेगी और नई कार्योजनाओं के स्रीजन की मानसिक्ता बनी रहेगी कारेच्छेतर में अभिकारियों का सहीयोग मिलता रहेगा संभन्धित मामलों में यात्रा भी संभावित है सकता है पारिवारिक पेरणा मिलती रहेगी अपनी दिन चर्या में खान पान को संतुरित रखें और स्वास संबंधि आवसक सावधानी बनाए रखें धनु राशिवाले जातक कारेच्षेत में अनकूल महसूस करेंगे मगर स्वास संबंधि सावधानी रखनी चाहिए चंद्रमा के सुक्र के नक्षट में चलने से अधूरे पड़े कामों को निखटाने के प्रती चिंता लगी रहेगी और रचनात्मक प्रयास साथक होंगे मगर वित्तिये मामलों के लेन देन में सावधानी रखें हलकि आथिक वक्ष मझबूत रहेगा ब्यावसाइक मामलों में आपका काम सुचारू ढंक से चलता रहेगा साजेदारी के कामों के लिए आज का दिन अनकूल है पिद्ध्याथियों के लिए आज का दिन सामाने होंगा संतान पक्ष सुखत समाचार मिल सकता है नीजी समन्द प्रगाढ होंगे और पारिवारिक दाइत की पूर्ती होगी मकर राशिवाले जात्कों के मानसिक ध्रम का दौर समाप्त होगा और व्यक्तित्र में निखार आएगा मित्रों से सहयोग मिलेगा और संतान के प्रतियात मिश्वास में प्रिद्धी होगी चंद्रमा के आठ्वे घर में चलने से मन में अनावरसक चिंता कुछ कामों में रुकावट और भैगरस्ता के साथ साथ नकारात्मक विचारों का उठना और मधुर संबंधों में कमी संभावित है सिच्छा प्रत्योगता में सहयोग मिलेगा अपने स्वास पर आवसक सावधानी बनाए रखे और वाहन सावधानी से चलाए कुम्भरास के जात्मों के लिए आज का दीन अनकूल रहेगा आठिक पर्ष के विकास और साज्यदारी के प्रतिस सहयोग मिलेगा अभ्यावसाई के अनकूलता बनी रहेगी द्रः विश्वास और कारे छंता में बिद्धी होगी सासर सत्ता बाधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा बिरोधियों से सावधानी अपेक्चित है साध्यदारी लाहुदायक रहेगी सिक्षा पत्योगिता में मेहनत करनी पड़ेगी बैवाहिक मामलों के लिए आज का दीन अनकूल रहेगा परिवार में हर्स और पसंदता का महौल बना रहेगा मगर स्वास संबंधी सावधानी अपेक्चित है मीन रासी वाले जातकों के लिए स्वास संबंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए और नकारात्मत विचारों के प्रतिमानसिकता बनी रहेगी चंद्रमाच छठेगर में चल रहे हैं, मानसिक संतुष्टी में कमी के साथ आर्थिक लेंदेन के प्रतिवी सावधानी अपेक्षित है ब्यावसाइक लाव मिलने से मन्ने उत्साह और कारियोजनाओं को बढ़ाने की प्रेणा मिलेगी मगर अधिक जोखिम वाले काम उचित नहीं होंगे नीजी पारिवारिक विष्टों में सावधानी अपेक्षित है, सरकारी काम काईच से लाव सम्होग है निद्यातियों के लिए आज का समय संधर स्भरा हो सकता है प्रयाश जारी रखें और आपसी संबंधों में मधूता कायम रखें आज के लिए वस इतना ही, कल फिर मिलेंगे ओम नमाशिवाए